हेलो मेंटी पारे बच्चों कैसे आप सभी दिस वक रुशी दीदिया और स्वागत करते हैं आप सभी का नीट रैंक प्लस चैनल पे देखो नीट वेड़ी फोर को ना बस रहे अब दस से बारा दिन और अब हमारी आखे एकदम खुल जानी चाहिए एकदम जुनून के साथ ह सारी आपको बताने वाल हुँ तो वीडियो को जल्दी से 1.5 पर लगा दीजिए and वीडियो को end तक देखना है end तक बने रहना है because बहुत ही important topic बहुत ही important बात में आपको करने वाली हूँ ठीक है देखो जल्दी जल्दी में आपको सारे topics बता देने वाली हूँ because I don't want to waste any minute of yours कोई भी आपका कीमती समय मैं खाना नहीं चाहती तो जल्दी से अपनी NCRT खोल कर बैठे और ये सारे topics को mark करते जाए सबसे पहले तो ये living world वाले chapter में आजाए देखो ये सारे जो topics है न ये most repeated topics है आप लोग को ये समझना है कि what is the science behind practicing PYQs अभी PYQs हम लोग इसलिए practice करते हैं क्योंकि PYQs practice करने वक्त हम लोग को पता चलता है कि अच्छा ये particular chapter का ये particular topic important है वो topic को importance तब दी जाती है when it is most repeated मतलब for example 2015 में भी वही topics से आया after 2017 में भी 2019 में भी तो जितना वो most repeated होगा उतना वो important topic होगा तो on the basis of that that is frequently asked topics FAT FAT के हिसाब से हम लोग ये सारा bifurcation कर रहे है कि ये particular topic तो करी लेना है और वही neat exam में पूछे जाने वाला topic रहेगा उसी में से questions आएंगे ठीक है तो सबसे पहले living world वाले chapter में आ जाई उसमें सारे properties हमें कर लेने है और नॉमें कर लेना है ठीक है इससे जाधे living world chapter में कुछ बचा भी नहीं है फिर salient features कर लेना है next chapter में आ जाई biological classification salient features कर लेना है जो भी सारे kingdom है उसके salient features तो करी लेने है next kingdom जो सबसे important है ये पूरे chapter में that is fungus fungi kingdom बहुत ही important है उसमें से बहुत questions आते है एक्सेप्शन बेस्ट बहुत आते हैं कि ये kingdom है पर कौनसे exception है जो kingdom से बिलॉंग नहीं करते है next is next chapter that is plant kingdom plant kingdom में आ जाई तो उसमें आपको algae तो जरा भी मिस नहीं करना algae बहुत ही important है most repeated questions आपको algae से ही देखने को मिलेंगे फिर life cycle कर लेना है ठीक है फिर animal kingdom chapter में आ जाईए तो animal kingdom में आपको general features जो भी सारे phylum के general features है वो general features कर लेने है examples कर लेने है and exceptions कर लेने है ठीक है and example यही same चीज मैं आपको कही ठीक है फिर उसके बाद में next unit में आ जाईए that is structural organization इसमें सबसे पहला जो chapter है उसमें से estimation, placentation and comparison of structure कर लेना है ठीक है वो जो structure का chart आप बना लो और structure का chart से आप लो comparison करो जल्दी जल्दी आपका revision भी हो जाएगा फिर seed वाला topic miss नहीं करना, seed से बहुत questions आते हैं फिर next में आ जाओ that is animal वो structural organization वाला frog and cockroach जो chapter है उसमें से अफकोस frog भी आपके syllabus में कॉक्रोज भी आपके syllabus में अर्थवम नहीं है तो अर्थवम हमें नहीं करना, cockroach में digestive system and reproductive system यह दोनों बहुत important systems है ठीक है and frog तो हमें of course करी लेना है ज्यादा हमें detail में नहीं करना because यहीं पे syllabus में लिखा है कि brief account only ठीक है तो पॉक्रोज ज्यादा detail में करना है उसमें digestive system and reproductive system बहुत ही important है next में आ जाए cell structure and function वाले unit में बहुत ही important unit है इसमें cell theory हमें कर लेना है फिर functions यहां पर नहीं ज्यादा देखा गया है कि structure and function of cell organelles में से ज्यादा functional based questions आते हैं कि mitochondria क्या function है vacuoles का क्या function है समझ रब तो functions आपको ज़रा भी miss out नहीं करने पिर cilia और फ्लेजिला के उपर इतने भर-भर के questions आते हैं cilia flagella most repeated topic very important उसके बाद में बायो molecules में आ जाईए तो इसमें क्या आपको देखने को मिलेगा सबसे ज्यादा most repeated enzyme action में आएगा फिर carbohydrates फिर nomenclature of enzymes यह सब most repeated है फिर cell division में आ जाईए तो cell division में of course mitosis meiosis पढ़ लेना है फिर next unit that is plant physiology plant physiology में आपको देखो photosystems पढ़ना है फिर z scheme पढ़ना है c3 c4 c3 c4 most repeated c3 c4 से हर साल questions आते है तो c3 c4 जड़ा भी मिस्स नहीं करना respiration में आजए तो क्रेप साइकल of course that is TCA cycle यह कर लेना है फिर phosphorylation ठीक है phosphorylation की वह NADH, NADPH यह सब कुछ जो भी बनाना तो वह पुरा flow chart पता होना थे कि कब क्या बन रहा है ATP कितना release हो रहा है ATP कितना absorb हो रहा है यह सारी चीजें हमें note down कर लेनी है फिर next chapter में आ जाईए तो इसमें phases of plant growth and plant growth rate plant growth topic जो है वो बहुत ही important topic है and PGR that is plant growth regulators इसमें यह सारे hormones के बारे में study करना है इसका effect क्या रहता है कौन सा promoter है कौन सा inhibitor है तो यह basic knowledge हमें पता होनी चाहिए फिर most important unit that is human physiology human physiology बच्चों most repeated है मतलब वो बोलें एकदम chunk major chunk जो होता है that is human physiology human physiology में सबसे पहला chapter that is breathing and exchange of gases तो इसमें से हमें mechanism कर लेना है mechanism as in कैसा exchange of gases होता है alveoli or blood vessel के बीच में क्या चलता है फिर blood vessel or tissues के बीच में कैसा exchange होता है वो सारी चीज़ां में कर लेनी है फिर oxygen dissociation कर्व जो है उसके बारे में basic knowledge पता होना चीए respiratory volumes तो miss out करी नहीं सकते वो volumes पता होना चीए कि title volume कितना होता है फिर IRV कितना होता है तो वो जो volume का number है न वो volume का number पता होना चीए disorders of course human physiology में आप एक बात note down करके रखो कि human physiology chapter कोई भी chapter हो ठीक है इस में से कोई भी chapter हो यू कांट miss out the disorders वाला topic ठीक हर एक chapter में लास्ट में सा disorders दिया गया है disorders तो जरा भी मिस नहीं करना जरा भी मिस नहीं करना ठीक हर एक chapter में disorders important है मुझे बोलने की भी जरूरत नहीं पढ़नी चाहिए फिर बॉड़ी फ्लॉइट जार्कुलेशन भी बॉड़ी फ्लॉट जार्कुलेशन में blood groups of course blood groups में फिर आरेच फेक्टर जो है that is erythroblastosis phitalis वाला जो topic है यह भी most repeated है ठीक है तो blood groups कर लेना है आरेच फेक्टर कर लेना है blood clotting भी हमें कर लेना है blood clotting का जो paragraph है उसमें जो भी reactions है cascade of reactions जो है वो सारी चीज़े कर लेनी है फिर double circulation अभी double circulation में आप pathways करने है single circulation किसके पास है double circulation किसके पास है किसका कितना chamber का heart है इसके उपर questions आता है ठीक है तो मैंने आपको समझाया भी है परमसुंदरी वाला जो topic है वो बहुत ही most repeated है फिर उसके बाद में next chapter that is excretory products and their elimination तो इसमें of course urine formation तो miss out करी नहीं सकते starting of the chapter जो first page अपना उसमें तीन तरीके के organisms दिखाए गए है यूरी को टेलिक यूरी ओ टेलिक न मोनो टेलिक तो यह bifurcation के examples पता होने चीए ठीक है example based questions आते है कि birds belong to which group ठीक है ऐसे समझे राप तो इसे example based questions आते है example पता होने चीए फिर regulation of kidney function इसमें राज वाला topic आ गया and disorders of course मैं आपको बोला कि disorders तो important ही फिर locomotion and movement अभी locomotion and movement में से of course sliding theory जो है muscle contraction muscle कैसे contract करता है उसका theory पता होना चीए फिर सारकोमियर का structure है वो structure के बारे में पता होना चीए and last that is disorders and joints topic most important मिलब आप देख रहे हो NCRT में joints का topic खली इतना सा है इतना सा खली आधा page है joints का topic बर इतने most repeated PYQs है आप मानोगे नहीं joints से सबसे ज़्यादा most repeated हुए and then disorders ठीक है next is neural control and coordination neural control and coordination में से conduction तो करी लेना है ठीक है conduction उसमें action potential आ गया synapse का जो डाइग्राम है वह बहुत important है very very important यह पूरे चाप्टर में आपको वह डाइग्राम based question इतने आपको आ जाएंगे हर एक labeling पता होनी चीए वह डाइग्राम की ठीक है next is chemical coordination तो chemical coordination जो लास्ट चैप्टर अपना human physiology का तो उसमें जो cortex 2 है तो medulla के hormones का भी function पता होना चीए and cortex region का जो है उसका भी पता होना चीए तो adrenal is the most important उसके बाद में thyroid and उसके बाद में pancreas फिर mechanism of hormone action तो यह mechanism भी पता होना चीए उसमें फिर लास्ट का जो टॉपिक है दो तरीके के receptors होते है membrane bound और दूसरा intracellular receptor तो उसका example पता होना चीए कौन सा hormone कौन से में आएगा ठीक है फिर disorders of course disorders के बिना तो होई नहीं सकता so that was it ठीक है मुझे पता है कि अभी तो आधा ही हुआ है माम आधा आधा नेक्स्ट क्या करेंगे हम लोग तो यह यह वाला जो चीज है ना यह मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगी क्योंकि फिर वीडियो बहुत लंबा हो जाता right and I don't want to waste your time ठीक है तो अभी के वीडियो में हमने class 11th के topics discuss कर लिये मुझे पता है कि आप लोग बोलोगे कि मैं यह सारे topics तो आपने बता दिये पर पढ़े कैसे पढ़ने का approach कैसा रखा जाए देखो मैं आपको एना एकदम reality बता रही हूं कि आपको क्या क्या करना चाहता है उसको सबसे पहले यह ध्यान रखना है देखो चार चीज़े बस चार पॉइंट कर लिया रहा तो बस हो गया नीट एक्जाम अपने हातों में सबसे पहले तो ncrt कर लेनी है उसके बाद में ncrt exemplar कर लेना है उसके बाद में mock test करना है चीक है अगर यह चार चीज़े कर ली तो फिर कुछ नहीं बचता और कुछ नहीं बचता ठीक है ncrt कर लेना है पूरा ncrt reading करना अभी ncrt reading कैसे करोगे अगर आपको नीड है अगर आपको ऐसे लग रहा है कि अभी मेरा कैसे होगा ncrt reading कैसे होगी तो आप यह playlist section में आजाए देखो यह हमारा ही channel है इसमें आजाए कि आपको यह playlist दिख रही है नीड zoology वाली playlist दिख रही है इस इसमें आप देखो एक एक चाप्टर पूरी बारिकी से कवर किया है एक एक लाइन किये लग यह मैं इसे गर्व के साथ बोल सकते हूं because I have done each and every line of ncrt and my students have done each and every line of ncrt and I am very very proud of them ठीक है वो मलब बच्चे रहते हैं literally 3-4 घंटे का session everyday रहता हमारा और वो starting से end तक बने रहते हैं क्लाइन करते हैं और उसके बाद में जो उनके अंदर confidence आता है ना that is next level ठीक है तो अगर आपको भी confidence चाहिए तो आप यह playlist जरूर चेक करना free of cost है right आप 1.5x पर 2x पर लगाकर अभी भी time है हमारे पास 10 दिन है और तो अभी भी game changer रह सकता है अगर आपको interest अभी भी अगर आपको एसा लग रहा हो कि यह प्लेलिस में आ जाईए पूरा एंसी आटी डंन डेस्टेड हो जाएगा उसके बाद में जो मैंने आपको बताया कि यह important है वह important है यह topic अगर आपको खली topic चाहिए तो यह topic के लिए भी मेरे पास solution यह topic के लिए आप यह वाली प्लेलिस में आ तो यह सारा एकड़म डीटेलिंग में करवा रखा है मैंने यह प्लेलिस्ट में उसके बाद में आपका अगर यह issue है कि पीवाई क्यूस कैसे करे मैं मौक टेस्ट कैसे करे मैं तो यह है solution आपका यहां पर आजाए यह प्लेलिस में आजाए जोलोजी नीट प्रतिग्या चैप्टर वाइस करवा है ऐसानी के एक साथ कंबाइन कर दिया अभी अभी फर एक्जांबल न्यूरल कंट्रोल और कॉडिनेशन का चैप्टर चल रहा है तो खली उसी के पीवाई क्यूस की प्रैक्टिस करनी है इस इस दा बेस्ट प्लेलिस पूरे यूट्यूब पे प्लेलिस इसमें आपको एक मिनिट में एक प्लेलिस लगा देना खली स्क्रॉल स्क्रॉल करते रहना और हर एक मिनिट में होता जाएगा होता जाएगा सो आपको रियलाइज भी नहीं होगा स्क्रॉलिंग करते करते आप पढ़ रहे हो तो इतने सारे पचास प्वेस्टन हो जाएँगे ऐसे ही खली स्क्रॉल करते रहना चीक है आपको बोला है तो आपको वो सल्यूशन भी देखे जाना है आपको बोला है तो वो भी कर लेना है आपको यहां पर प्लेलिस में दोनों तरीके के मिल जाएंगे टोपिक भी मिल जाएंगे और क्वेल के टोपिक भी मिल जाएंगे एंगे युछ चेक तर आओ ठीक है अब पर इस वीडियो गिलिंगे नेग्स वीडियो में इस आपको अ कुरुषिदिधी साइनिगो तिल देन टेक कैर बई आवर्यवर्यवर्यवर्ण